नमस्कार फ्रेंड्स, visa2explore में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट हरीश बाली। इस समय हम Devgad में हैं, मेरे साथ Prasad है। नमस्ते Prasad. Prasad का यूट्यूब चैनल है और Prasad का घर भी Sindhudurg district में ही है। तो हमारी कुछ दिन पहले बात हो गई थी कि हम यहाँ पर आएंगे तो मिलेंगे। अब दिन की शुरुआत हमने कैसे करी है, सबसे पहले हम Devgad आए हैं, यहाँ का सी बीच देखेंगे। यहाँ पर ना सी बीच के किनारे पर ही कुछ विंडमिल्स हमारे को दिखाई दे रही हैं, तो 4 से 5 विंडमिल तो यहीं दिख रही हैं। तो टोटल कितनी होंगी?
टोटल 8 से 10 विंडमिल्स है, अभी 8 तो शुरू है यहाँ पे अच्छी तरह से।
अच्छा, इस ओ ग्रेट। यहाँ पर नज़दीक में ही सी बीच है।
यस, यहाँ पे ये प्लाटू है, ये प्लाटू के नीचे यहाँ पे Devgad का बीच है और इसकी वो तरफ का जो प्लाटू है वहाँ पे Devgad फोर्ट है, Devgad का किला।
अच्छा, प्लेटो से आपने सही बात बताई। हमने ना पेट्रोग्लिफ्स देखे थे Ratnagiri district में, वो एरिया में मैंने देखा था कि वो सॉइल नहीं थी वहाँ पे, पूरा लेटराइट स्टोन ही प्लेटो था, काफ़ी बड़ा।
Yes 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 yes, laterite है। यस यस,
तो इसका मतलब हो गया वहाँ से जो प्लेटो स्टार्ट हुआ है ये सब प्लेटो एरिया ही है।
ये सब प्लाटू एरिया है। अप टू ये कोस्टल में पूरा प्लाटू है, मालवण तक सबसे ज़्यादा प्लाटू है। Devgad area is mostly plateau, 80% Devgad is plateau. So यहाँ पे अल्फांसो अच्छा ज़्यादा अच्छा होता है ये प्लाटू के।
हाँ, बहुत फेमस आम है ना।
Yes yes यस,
चलते हैं बीच के पास। देखो हाइट से हमेशा समुद्र को देखने का जो मजा आता है ना वो बड़ा यूनिक होता है।
अच्छा,
सो ब्यूटीफुल। आओ जी। वैसे एक बात है, आज दिन की शुरुआत ना काफ़ी अच्छी हुई है।
हाँ हाँ,
समुद्र किनारे ना सैंड को ऑब्जर्व करना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि इससे ना बड़ा कुछ सीखने को मिलता है कि सैंड का कलर कैसा है, फील क्या आ रही है।
यस
अब देखो यहाँ पर कुछ हिस्से में तो गोल्डन सैंड है, कुछ हिस्से में वाइट सैंड है।
यस।
वहां पर गोल्डन लग रहा था और इधर मुझे वाइट और गोल्डन का मिक्स लग रहा है।
यहाँ से जैसे ही हम नीचे नीचे जाएंगे टुवर्ड्स गोवा वेंगुर्ला साइड, तो और आपको और क्लियर सैंड दिखेगा और वाइट भी दिखेगा।
अच्छा, अब आगे चलकर वाइट सैंड दिखेगा।
वाइट सैंड दिखेगा,
ओ, कुछ देर पहले हम वहाँ विंडमिल के पास खड़े थे, नीचे देख रहे थे। अब यहाँ से हम ऊपर विंडमिल देख रहे हैं।
विंड मिल देख रहे हैं।
सही लग रहा है, ब्यूटीफुल।
Devgad बीच से हम 1 किलोमीटर अभी Kunkeshwar की ओर आगे आए और हमने गाड़ी रोकी है ये व्यू देखने के लिए। अब देखो वहां पर एक अलग नज़ारा था, यहाँ पर जो अनुभव है एकदम डिफरेंट है। पहली बात यह कि लहरों को हम हाइट से देख रहे हैं, ये पत्थर एक डिफरेंट किस्म के पत्थर है, पहाड़ के ऊपर खड़े हैं, यहाँ पर ग्रीनरी है, सामने रोड है, ट्रैफिक बहुत कम है। आज मॉर्निंग में हम MTDC Kunkeshwar से जब Devgad की ओर आ रहे थे ना, तो बड़ा खूबसूरत मैंने नज़ारा देखा था। ये 4-5 किलोमीटर का जो स्ट्रेच है ना, समुद्र आपके साथ साथ ही है, मतलब रोड समुद्र के साथ साथ है, कहीं पर हाइट से देखते हैं, कहीं ग्राउंड लेवल से, ब्यूटीफुल। तो अब हम यहाँ से Kunkeshwar पहुँचते हैं और फिर वहाँ पहुँच के आपको ज्वाइन करेंगे। रास्ते में आप व्यूज़ देखना। Kunkeshwar में बहुत प्राचीन मंदिर है, सी बीच है, दोनों विजिट करने के बाद फिर हम आगे की ओर चलेंगे।
यस,
चलें, अभी हम Kunkeshwar पहुंच चुके हैं। यहाँ पर आने के बाद हमने भगवान शिव के प्राचीन स्थान के दर्शन करे। मंदिर के अंदर वीडियोग्राफी फोटोग्राफी अलाउड नहीं है। मैं और Prasad टेम्पल के अंदर गए। हमने दर्शन करते समय नोटिस किया, लेटराइट स्टोन है, उसके ऊपर भगवान शिव स्वयंभू है। ये जो आर्किटेक्चर है इसको हम द्राविडियन स्टाइल नहीं बोल सकते, ना ही इसको हम नागर शैली बोल सकते हैं, ये दोनों का मिक्सचर है। तो मराठा एम्पायर जिस समय पीक पे था, आज से 400-500 साल पहले, उस समय इस टेम्पल को रिकंस्ट्रक्ट किया गया। एक्चुअली में ये जो मंदिर है काफ़ी प्राचीन है, कहते हैं 11th century से भगवान शिव यहाँ पर स्वयंभू हैं। यात्री इतने साल पहले भी यहाँ पर आते थे और आज भी आते हैं। मेरे को याद है जब मैं कोस्टल कर्नाटका टूर कर रहा था तो उस समय मैं मुरुडेश्वर गया था, तो वहां पर हमने भगवान शिव के दर्शन करे। जो पूरा कोस्टल रीजन है ना, यहाँ पर भगवान शिव के बहुत सारे मंदिर हैं, जैसे मुरुडेश्वर, Kunkeshwar, हरिहरेश्वर, वेलनेश्वर।
ये Kunkeshwar
और हम गणपति पूले भी गए थे जहाँ पर भगवान गणेश का भी टेम्पल है, वो भी कोस्टल लाइन पे ही है।
कोस्टल लाइन पे।
अच्छा रहा यहाँ पे आना। तो Prasad, अभी हम यहाँ से कहाँ जा सकते हैं? अभी टाइम कितना, 11:30 हो चुका है।
यहाँ से हम यस, यहाँ से हम अभी टूवर्ड्स मालवण जा रहे हैं, लेकिन वहाँ जाते जाते हम आचरा करेंगे।
आचरा,
आचरा में एक रामेश्वर टेम्पल है और दूसरा आचरा का मैंग्रोव जो है वो बहुत सुंदर है।
अच्छा, कितनी देर लगेगी आचरा पहुंचने में?
यस, एक आधा घंटा लगेगा हमको।
अच्छा, चलते हैं।
यस,
Kunkeshwar से 25 किलोमीटर का सफ़र करके हम आचरा पहुंच चुके हैं। ये स्थान श्री रामेश्वर मंदिर के लिए बहुत प्रसिद्ध माना जाता है। ऐसा कहते हैं कि इस स्थान की पहचान श्री रामेश्वर मंदिर से है। इस समय हम इस मंदिर के अभिषेकी जी के साथ हैं। आप भगवान का अभिषेक करते हैं। अभी मैं आने के बाद टेम्पल के अंदर गया, मैंने भगवान शिव के दर्शन करे। मैंने इनसे रिक्वेस्ट करी कि आप हमें एक तो ये जानकारी दे दीजिए कि स्थान कितना प्राचीन है, और दूसरा यहाँ का जो आर्किटेक्चर मैं देख रहा हूँ उससे मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी प्राचीन आर्किटेक्चर है। थोड़ा उसके बारे में भी आप एक्सप्लेन कर दीजिए।
जी, प्राचीनता के बारे में एग्जैक्टली हम नहीं बता सकते, लेकिन जो अपना गर्भगृह है वहाँ से अंदर जाते समय लेफ्ट में जो एक इंस्क्रिप्शन है उससे ये पता चलता है कि उसका रिनोवेशन 1584 के आसपास हुआ था और उसके पहले 200 या 300 साल कम से कम ये मंदिर होना चाहिए। लेकिन हमारे जो बुजुर्ग जो थे वो बताते थे कि एटलीस्ट 1000 या 1200 वर्ष पहले का ये मंदिर होना चाहिए। ये एक बात हुई। और आर्किटेक्चर के बारे में आप अगर पूछ रहे हैं तो ये फांसना पद्धति का मंदिर है। जो मंदिर रहता है और उसको पूरा कवर करके दूसरा स्ट्रक्चर एक्सटेंशन बनाते हैं। अब ये बड़ा मंदिर आप जो देख रहे हैं पूरा, वो इस प्रकार का है। और वो जो वुडन पिलर्स या जो पुराने स्टाइल का वो कार्विंग है वो वैसे ही जतन करके रखा हुआ है। और ये जो अगला स्ट्रक्चर है वो 250 या 300 साल पहले का होना चाहिए।
और ये जो टाइल्स हैं ये मैंगलोर टाइल्स कहते हैं।
हाँ, ये उसके इधर कौल बोलते हैं उसको।
मुझे काफ़ी लोगों ने बोला था कि जब आप इस तरफ आएंगे Kunkeshwar की तरफ तो इस स्थान में ज़रूर जाइएगा आचरा में, क्योंकि बहुत भक्तों की भावना इस स्थान से जुड़ी हुई है,
जुड़ी हुए बहुत बहुत दूर दूर से लोग आते हैं वहाँ। यहाँ के जो सब उत्सव वगैरह रहते हैं वहाँ में बहुत सारे बड़े बड़े लोग, बड़े गायक ये इसमें पार्टिसिपेट करते हैं सेवा के लिए।
पार्टिसिपेट करते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ, thank you.
टेम्पल से 3 किलोमीटर का सफ़र करके इस समय हम जामडुल आइलैंड आए हैं। यहाँ पर गाड़ी रोकने के बाद ना देखो कैसा व्यू देखने को मिल रहा है, मैं डिस्क्राइब करने की कोशिश करता हूँ। इस 100, 200, 300 मीटर के एरिया में मुझे लगता नहीं 5 या 6 घर से ज़्यादा होंगे।
नहीं,
एक घर तो हमारे पीछे है और 2-3 घर इस तरफ है। यहाँ पर 2 किस्म के पेड़ ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं, कोकोनट और सुपारी।
यस
तो सामने पानी है, तो यहाँ आके ना मन में ऐसा लग रहा है एक सवाल सा, ये कहाँ आ गए हम। <laughs> तो Prasad भाई बताओ इस जगह के बारे में।
यस, बताने के अलावा मैं आपको दिखाता हूँ, ये Sindhudurg का सबसे बड़ा मैंग्रोव फॉरेस्ट वाला बैक वाटर है। यहाँ पे ये अपनी होड़ी है, यहाँ से हम अंदर जाएंगे।
नमस्कार जी।
नमस्कार सर, ये अभी हम बैक वाटर में आचरा के, यहाँ से जस्ट नज़दीक समुंदर है ये।
अच्छा, वो लहरें दिख रही हैं।
हाँ, ये एक नदी है आचरा की जो समुंदर को जाके इधर मिलती है। तो ये बैक वाटर तैयार हो गया और इससे हम पीछे जाएंगे, उधर जो दिख रहा है ना पूरा फॉरेस्ट, वो मैंग्रोव का फॉरेस्ट है।
हाँ हाँ, लवली। बताओ, ये भी एक एक्सपीरियंस है, है?
यस,
छोटी बोट में बैठकर ऐसे सफारी करना, लवली। क्या फीलिंग है, हैं? जबरदस्त। अच्छा, हम यहां से जा रहे हैं।
हाँ,
अरे वाह, कितना जबरदस्त है ना। देखो वहां से हम आ रहे थे और अब हम इधर भी मैंग्रोव, इधर भी मैंग्रोव और बीच से निकल रहे हैं।
बीच में से
वाह, ये Prasad भाई कितना बड़ा एरिया ये।
ये तो टोटल 210 हेक्टर एरिया है, 210 हेक्टर, बहुत बड़ा एरिया है।
अच्छा जी, वाह। सही में बताऊं, उस दिन हम गए थे चिपलून में भी, वहां पर भी मैंग्रोव्स थे, लेकिन बरसात होगी तो हम लोग देख नहीं पाए, मतलब वो थोड़ा सा एक्सपीरियंस बरसात की वजह से डाइल्यूट हो गया।
हाँ हाँ,
लेकिन यहाँ तो ये देखो, एक के पीछे दूसरा, फिर तीसरा।
ये हिंदुस्तान में मैंग्रोव का 40 स्पीसीज है और ये आचरा में 20 स्पीसीज मिलता है। तो आचरा में कोई स्पीसीज ऐसा है वो अगला खाड़ी में नहीं मिल सकता। ये झायला कॉर्पस है, इरापू है, और उसका वो दवा में भी उसका यूज़ करता है लोग इधर का।
तो आपका मतलब है कि 20 स्पीशीज में से कुछ ऐसी हैं जो अगली खाड़ी में नहीं मिलेंगी।
हाँ, वो झायलो कॉर्पस और इरापू है, वो अगली खाड़ी में नहीं मिल सकता।
वैसे काका एक बात बोलूं मैं, मज़ा बहुत आ रहा है।
हाँ,
उसका एक तो पहला रीज़न ये है कि आपको अच्छी खासी नॉलेज है, और दूसरा कारण ये है, अभी देखो हम कहाँ से बैक वाटर से ये दो मैंग्रोव फॉरेस्ट के बीच से निकलकर यहाँ गए हैं और यहाँ पर फिर से खुला बैक वाटर है ना।
बड़ा वाला है हो। हाँ,
सही है, ज़बरदस्त। अच्छा वैसे थोड़ा अपने बारे में बताओ, आपका मेन काम क्या है? मच्छी पकड़ना?
हम मच्छी पकड़ना और ये इधर वो मैंग्रोव का ये सफारी करना और मैंग्रोव का पेड़ लगाना और कई, हाँ वो झाइलोकार्पस और वो दुर्मिल पेड़ हमने खुद के घर पे भी लगा दिया है, उसको फ्रूट भी लगा है।
पेड़ पेड़ लगाते हो मैंग्रोव का? तालियां, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मानना पड़ेगा <laughs> कितना एफर्ट है। देखो मैंग्रोव का पेड़ लगा रहे हैं। यहाँ पर पूरा साल बैकवाटर का पानी ऐसा ही रहता है,
ऐसा ही रहता है, लेकिन थोड़ा लोड और है टाइट को थोड़ा कम रहता है, तो हाई टाइड को अच्छा रहता है सफारी करना, ज़्यादा अच्छा रहता
हाई टाइड को सफारी करना ज़्यादा बेटर है। अब आप ना 2 मिनट बैठ जाओ और हमें आप बैठ के बताओ कि मैंग्रोव के क्या क्या फ़ायदे हैं।
है। अब मैंग्रोव का फ़ायदा हम अब बताता है। वो मैंग्रोव सबसे पहले हवा का 6 पट ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड खुद लेके लेता है और ऑक्सीजन शुद्ध ऑक्सीजन छोड़ता है। इसमें मैंग्रोव में इधर हम बारिश में जाता है और बड़ा बड़ा सिंपला और खेकड़ा मिलता है, वो हम ला के लेते हैं और बाजार में बेचते हैं और हम अनाज बिनाज सब कुछ लेके आता है। मैंग्रोव के पत्ते में मछली का अन्न रहता है, ग्लूकोज रहता है, प्रोटीन रहता है और बहुत सा मछली सुरक्षित टिका और ज़्यादा अन्न मिलता है, इसलिए मैंग्रोव में आके अपना पैदा के और ब्रीडिंग कर सकता है।
अच्छा, ब्रीडिंग के लिए मच्छी यहाँ आता है।
हाँ, आता है।
एक चीज़ और जो जानकारी मेरे पास है उसके मुताबिक मैंग्रोव फॉरेस्ट आपका जैसे समुद्र के पानी का जब हाई प्रेशर होता है तो उससे भी सॉइल इरोजन कैसा, क्या बोलते हैं उसको?
हाँ, उसको भी वो रोक सकता है। मैं पूर्ण बड़ा मैंग्रोव को पेड़ को 10,000 तक वो मूल या रहता है, जमीन का धूप और ये होने से साइक्लोन की तीव्रता और वो कम करता है।
अच्छा, तो यानी ये जो आपकी मिट्टी है इसको इसकी जड़ें बांध के रखती हैं।
हाँ, बांध के रखता है वो, जैसे स्लैब में स्टील का काम करता है वैसे मिट्टी में उसका जड़े वो स्टील का काम करता है और बांध के रखता है इकट्ठा।
और आप बता रहे हो कि ऐसा मैंग्रोव है जिसका 10,000 जड़ें हैं, मतलब एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा।
हाँ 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 हाँ
इसकी हाइट कम है ना, और दूसरी बात जड़ें इतनी सारी हैं ज़मीन को, वरना साइक्लोन आएगा तो पूरा उखाड़ के ले जाएगा सारा।
हाँ
बड़ा पेड़ हिल जाता है लेकिन ये बचा के रखता है।
हाँ, तो इसको बचा के रखता है, उसको तूफान या कुछ बिगाड़ नहीं सकता।
इसकी लाइफ कितनी है एक पेड़ की?
ये इसका लाइफ तो 70-80 बरस तक हो सकता है।
अच्छा, और इस समय कितनी डेप्थ है इस पानी की, एक अंदाज से बताओ।
इधर वो डेप्थ वो 20 फुट 10 फुट तक रहेगा।
तो इसका मतलब इसके जो जड़ है वो 10 फीट के भी नीचे है।
हाँ, नीचे।
ये देखो रास्ता तो है ही नहीं कोई अंदर जाने का, तो आप क्रैब कैसे पकड़ते हो
हाँ, वो छोटा होड़ी लेके हम इसके पेड़ के ऊपर से जाते हैं अंदर अंदर, थोड़ा थोड़ा, बहुत अंदर तक जाता है।
और कितना अंदर तक जाते हो बताओ? हम तो सोच भी नहीं सकते कि अंदर जाओगे कैसे,
नहीं नहीं नहीं, अंदर गया तो कोई रास्ता भी मालूम नहीं पड़ेगा। अपने हम कुछ ऐसा अड़ा के बिड़ा के बांध के फिर निकल आता है।
अड़ाके बांध के मतलब।
<laughs> म्हणजे हे निशाणी ठेवतो काय काय अशी।
अच्छा, मतलब आप लोकल होके भी आप नहीं समझ पाओगे भाई बाहर कैसे जाना है, तो यानी अंदर गलती से निशानी नहीं बांधी तो फंस गए।
हाँ,
बताओ, सही है। कितना <laughs> एजुकेटिव प्रोग्राम रहा हमारे लिए, और सबसे मेन बात है एजुकेटिव के साथ साथ ना मजा भी बहुत आ रहा है। लो जी, हम वापस आ गए हैं। Prasad भाई, 3:15 हो गए हैं, तो लंच हमारा डिले हो गया है।
यस।
कोई बात नहीं, अभी कहाँ चलेंगे लंच करने?
यहाँ पे एक परेश तारी बोल के रहते हैं, उनके इधर उनका एक रिसोर्ट है बीच साइड में।
अच्छा, नज़दीक है।
हाँ नहीं,
जहाँ पर हमने मैंग्रोव सफारी करी वहाँ से 2 किलोमीटर का सफ़र करके हम एक ऐसी जगह आ गए हैं, यहाँ पर इनका होम स्टे है।
हाँ, होम स्टे।
अच्छा, Prasad ने इनको पहले ही फ़ोन करके इन्फॉर्म कर दिया था कि आप लंच में कुछ डिश को रेडी रखना, तो इसके लिए इन्होंने यहाँ पर बाहर टेबल भी लगा दिया।
यस,
और इस समय मौसम बताऊँ कैसा है, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप आसमान की तरफ देख लो, आपको खुद ही पता चल जाएगा। बारिश 5 मिनट में भी हो सकती है, 10 मिनट में भी हो सकती है। और समुद्र कितना दूर है यहाँ से?
वॉकिंग डिस्टेंस पे एक 100 मीटर।
अच्छा, हमारे साथ इस समय इस होम स्टे के ओनर भी हैं और जिन्होंने इतना लैविश मील हमारे लिए तैयार किया है वो भी हैं। आपका नाम है कविता जी और आपका गुड नेम?
कविता, कविता तलेकर।
परेश तारी।
परेश भाई। भाई सबसे पहले तो ना आप ये बताओ ये है क्या क्या, क्योंकि इसमें से काफ़ी कुछ मेरे लिए एकदम नया है।
ओके, ये बांगड़ा का तिकला बोलते हैं हम लोग, मतलब चटनी टाइप रहता है, फिश का चटनी, बांगड़ा फिश। और ये जवला ड्राई फिश है, इसका सूखा लाल लाल माट का सब्जी, लाल माट का सब्जी है
लाल माट का सब्जी मतलब?
ये ग्रीन वेजिटेबल <laughs> जैसे रहता है वैसे रेड रहता है,
उसका लीफ रेड कलर का रहता है, उसको लाल
अच्छा, ये ऐसी लीफ है जिसका रंग लाल होता है।
लाल होता है,
लाल होता है, राइट।
अच्छा, लाल माट।
उसको लाल माट बोलते हैं।
और
और ये है रावस फ्राई, रावस फिश है ये।
अच्छा, हाँ हाँ,
हाँ, ये रावस फ्राई है। और वो है, इसको हम लोग कालवा बोलते हैं, कालवा
कालवा।
कालवा,
ऑयस्टर। हाँ।
ऑयस्टर।
ऑयस्टर, ऑयस्टर।
उसका भी ड्राई बनाया। और ये फिश करी है। मोस्टली ये चटनी अगर भाकरी या चपाती के साथ खाते हैं तो वो करी राइस के साथ खाते हैं।
बताओ तो ये आपने जो कुकिंग करी है ये मिट्टी के बर्तन में ही करी है?
हाँ, मिट्टी के बर्तन में की है।
वाह, बताओ, जबरदस्त।
मैं ले लूँगा।
ले लो।
हाँ,
हमारे यहाँ पे सर्व करना भी बहुत बड़ी बात बोलते हैं।
ओ अच्छा अच्छा, ठीक है।
<laughs> करना चाहिए, आप गेस्ट हैं हमारे,
ओ thank you.
तो हम लोग ऐसे।
अभी क्या लग रहा है आपको, बरसात आएगी कि नहीं आएगी?
आएगी, आई आई है, बरसात आई है,
आएगी। <laughs> अच्छा, आ गई। ओ तो अभी बेहतर रहेगा हम लोग अंदर शिफ्ट हों।
अंदर जाए।
तो हम जब मुंबई में कुछ रेस्टोरेंट्स देखते हैं जिनके बाहर बोर्ड पे लिखा होता है मालवणी भोजन, ऐसा करके लिखा होता है, तो इसका मतलब वो उनकी रूट्स यहाँ की हैं, ऐसा कह सकते हैं।
यस, बराबर, ऐसा कह सकते हैं।
यस, राइट,
बहुत फेमस है ना यहाँ का खाना।
यस, बहुत फेमस।
हाँ, मालवणी फूड फेमस है।
है?
और ये वेजिटेबल मैंने उसके लिए बनाई है कि यहाँ पे मालवणी खाना में फिश तो है ही, लेकिन यहाँ पे वेजिटेबल्स भी बहुत अच्छे से मिलती है, बहुत बढ़िया मिलती है
हाँ
अच्छा, आपके यहाँ वेजिटेरियन में भी वैरायटी है।
लोगों। हाँ, वैरायटीज है।
हाँ हाँ।
अच्छा, बहुत अलग स्वाद है, बहुत अलग स्वाद है। क्या बताया आपने इसका नाम?
इसका नाम है लाल माट और इसमें कोई भी मसाला नहीं है, खाली हरी मिर्च है और लहसुन है, that's it.
अच्छा, और नारियल?
और प्याज, नारियल बहुत सारा, वो तो ज़रूरी है।
नारियल तो जरूरी है ना। <laughs> तो कैसे पता लगेगा आप यहाँ पर हो?
नारियल के बिना कुछ नहीं है। <laughs> बराबर।
और मेन बात जैसे आपने बताया कि मसाला कुछ भी नहीं है,
कुछ भी नहीं।
तो आपको अनुभव हो रहा है, मतलब ऐसा स्वाद आ रहा है जैसे आप एक्चुअली में किसी पत्ते को उबाल कर खा रहे हो।
करेक्ट, हेल्दी चीज़ है बहुत ही।
हेल्दी चीज़ है।
<laughs>
कुछ दिनों में हमने देखा
हम्म
चावल की भाकरी और ज्वार की भाकरी ये यहाँ ज़्यादा चलती है।
हम्म हम्म।
तो आप लोग अपने घर में गेहूं के आटे से बनी हुई रोटी नहीं खाते?
खाते हैं, लेकिन चावल हम लोग पका यहाँ पे खेत में उगता है, उगता नहीं
मोस्टली नहीं, चावल ज़्यादा, क्योंकि चावल ही इधर उगता है, गेहूँ इधर उगता नहीं।
पसंद करते हैं।
तो ज़्यादा करके चावल ही।
ये ऑयस्टर का टेस्ट भी बहुत यूनिक है। मेरे को याद नहीं आ रहा मैंने आखिरी बार ऑयस्टर कब खाया, लेकिन ये बात ज़रूर बोलूँगा, टेस्ट यूनिक है और प्रिपरेशन वाकई में लाजवाब है।
Thank you, thank you.
पिछले कुछ दिनों में मैंने काफ़ी जगह बांगड़ा फिश टेस्ट करी है, लेकिन यहाँ पे स्वाद बहुत अलग आ रहा है।
Okay.
एक तो घर का टेस्ट होता है, लोकल मसाले घर के, और दूसरी बात हम जहाँ पर बैठ के ये फिश खा रहे हैं इसके चर्चा तो बहुत दूर दूर तक है, मतलब इस जगह की चर्चा बहुत दूर दूर तक है।
<laughs> बराबर।
और करी के ना टेक्सचर में भी फर्क है, इसको आप करी नहीं बोलते ना,
हाँ, नहीं नहीं, चटनी बोलते हैं हम लोग इसको।
तो इसके
इसको तिकला बोलते हैं, तिकला।
तो तिकला और करी में क्या एक चीज नहीं है?
एक ही चीज वैसे बोल भी सकते हैं, लेकिन मैंने वही आपको बताया, ये तिकला में इसका जो ग्रेवी है वो मिर्ची का पेस्ट और कोकोनट थोड़ा ही। इसमें हम लोगों ने देखो आपको दिखाई दे रहे होंगे लीव्स, वो हल्दी के पत्ते हैं।
अच्छा, ये हल्दी के पत्तों के साथ कुकिंग होती है इसकी?
हाँ हाँ हाँ, ये हल्दी के पत्ते भी उसमें डाले हैं।
बताओ, ये भी
ये एक्चुअली हमारा ये ऑथेंटिक ये बनाने का तरीका है।
बताओ। लो जी, अब रावत सिस्ट करेंगे। थोड़ी सी बरसात हुई ना तो हमें लगा बारिश तेज आएगी, लेकिन अब चांस की बात ऐसी है कि बरसात इस समय रुक चुकी है बाहर। यहाँ से हमें सामने बहुत सारे पेड़ दिखाई दे रहे हैं, ये सब आपका फार्म है। Very good. इसमें क्या सोलकड़ी है?
सोलकड़ी
अच्छा, ये आपका इसको अंदाज बहुत अच्छा लगा मेरे को। तो अब सवाल है किसी को अगर पसंद आएगी तो कितनी बार कोई मांगेगा? <laughs>
इसलिए इसको शॉर्ट शॉर्ट में देने का।
मतलब एक बात बोल रहा हूँ कि अभी किसी को बहुत पसंद आ गई मेरे जैसे को, तो 5 बार 4 बार मांगे तो शर्म ही आ जाएगी, इसके ऊपर कितना मांगे। <laughs> चलो एनीवेज, हम तो मांग ही लेते हैं, हमें पसंद आता है ना तो फिर हम बोलते हैं बड़ा ग्लास में दे दो हमें, मतलब उसे मांगने में शर्म थोड़ी सी कम आती है।
सर डालो ना।
Thank you. 10 दिन में अगर कोई चीज़ मैंने सबसे ज़्यादा कंज्यूम करी है तो वो सोल कड़ी है।
सोल कड़ी।
मतलब दिन में 2 बार मिनिमम और हर बार 2-2 ग्लास,
<laughs>
क्योंकि यहाँ से चले जाएंगे ना फिर हमको मौका नहीं मिलेगा। ये इधर ही की स्पेशलिटी है।
यस, और ये खाने के बाद ही पी जाती है क्योंकि डाइजेशन हो अच्छे से,
अभी से पहले मैंने 10 दिन तक जितनी सोल कड़ी पी है उसके मुकाबले में ये फर्क है। अब इनका कहना ये है कि कोकोनट का ही फर्क है।
क्योंकि समुंदर के यहाँ के जो पेड़ रहते हैं वहाँ से जो टेस्ट आती है, जो भी नारियल की सब्जी की, वो अलग रहती है।
बेहतरीन। तो कोकम का टाइम तो निकल गया, तो आप लोग ऐसे साल भर कैसे चलाते हो, ड्राई करते हो?
ड्राई करते हैं हम लोग।
अच्छा, कंपैरिजन नहीं कर रहा, लेकिन एक बात बता रहा हूँ, फिश करी जो आपने बनाई है ना, इसका मुझे नियरेस्ट मैच क्या लग रहा है, जो फिश करी मैंने मैंगलोर में टेस्ट की थी, ये गोवा से कोई कम नहीं है, लेकिन कुछ कुछ मैंगलोर में मैंने काफ़ी जगह फिश करी खाई, तो उन लोग की करी प्रिपरेशन में मुझे लगा कि कुछ तो कॉमन है, जबकि किसी और डिश में नहीं ऐसा लगा। सिर्फ मैं इसकी बात कर रहा
क्योंकि इसमें कोकोनट ज़्यादा है ना, उसमें भी कोकोनट ज़्यादा रहता है।
हूँ। हो सकता है वो लोग भी डालते हो। अच्छा एक बात और है, इसके अंदर भी बांगड़ा फिश है, इसके अलावा भी 2-3 फिश है, और ये तो बांगड़ा की ही चटनी है। आपने नाम इसको क्या बताया?
बांगड़ा, बांगड़ा की टिकला।
तिकला। दोनों की प्रिपरेशन में इतना ज्यादा फर्क है कि वो खा लेने के बाद आपको लगता है ये अलग चीज खा रहे हो। प्रिपरेशन का मेथड ही अलग है, है ना? वाह। जैसा मैंने आपको बताया बरसात अभी रुक चुकी है, तो हम वापस बाहर आ गए और यहाँ पर बैठ के हम खाने वाले हैं मीठा। ये एनवायरनमेंट ना मुझे बहुत पसंद आ रहा है। मतलब सबसे मेन बात पता क्या है, इतने सारे पेड़, ग्रीनरी के बीच में हम बैठे हैं और समुद्र की जो साउंड है ना, वो लहरें, वो हमें कंटिन्यूसली सुनाई दे रही हैं, है ना, उसका आवाज़ कंटिन्यूसली आ रही है, बड़ा अच्छा लग रहा है।
इसका आवाज़।
एनीवेज, अब हम यहाँ पे खाने वाले हैं, क्या बोलते हैं इसको, पातोली।
ये पातोड़ी है सर, ये लो यस।
ओह thanks. तो आपने मुझे बताया कि हल्दी का पत्ता है, इसके अंदर आपने राइस फ्लावर और कोकोनट वगैरह स्टफिंग करके जैसे मोदक बनाते हैं, almost same pattern से तैयार किया गया है।
हाँ, almost same सेम।
तो इसको बेसिकली आपने हल्दी के पत्ते में स्टीम किया है।
यस।
आज से पहले ना मुझे जो याद है कि पातोली मैंने गोवा में खाया था, वहां भी वो लोग ये खाते आए हैं, है ना, उनका भी
खाते हैं, वहाँ पे भी खाते हैं।
गोवा और यहाँ का समझो सेम सेम
ट्रेडिशनल फूड।
फूड कल्चर सेम ही है।
है, फूड कल्चर ऑलमोस्ट सेम है।
इसके अंदर नारियल बहुत ज़्यादा जूसी है, इलायची का टेस्ट और फ्लेवर अच्छे से डोमिनेट कर रहा है। और पॉइंट टू बी नोटेड, ये जो हल्दी का पत्ता है ना, इसने टेस्ट के और फ्लेवर को बदल दिया है। अगर हम यही प्रिपरेशन करेंगे बिना हल्दी के पत्ते में तो डिफरेंस एक मिनट में समझ में आएगा। इसकी एक अपनी स्मेल है, एक अपना एरोमा है, जो खाते सर पता लगता है कि हल्दी का पत्ता इस्तेमाल किया गया है।
करेक्ट।
और ये चीज़ आपने कॉन्सेप्ट बताया, फिश करी में भी आपने यूज़ किया।
हाँ, यूज किया।
बताओ कैसी प्रिपरेशन है? लवली।
एक बात बोलूं, खाने में तो सब कुछ स्वादिष्ट था, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और ये जो आपने लास्ट में मीठा खिला दिया ना, इससे दिल खुश हो गया सीरियसली, मतलब इतना अच्छा लगा, So tasty, so tasty.
Thank you, thank you.
तो कभी आप गोवा आएंगे, Sindhudurg आएंगे, तो मेरी सलाह में आपको ये डिश मिस नहीं करनी चाहिए। गोवा मैं क्यों हाईलाइट करके बोल रहा हूँ, क्योंकि ये चीज़ मैं गोवा में खा चुका हूँ पैंजिम में, तो इसलिए मेरे को वहाँ का तो आइडिया है कि वहाँ खाते हैं, और यहाँ का आइडिया आज लग गया है। मेरे को अभी तक नहीं मालूम था कि आप लोग ये, आप लोगों की भी रेसिपी है।
हाँ, या ये ज़्यादा करके हम लोग नाग पंचमी में बनाते हैं,
अच्छा,
पंचमी का स्पेशल।
स्पेशल है।
बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन फूड हमने बहुत एंजॉय किया, ठीक है, सीरियसली आपको धन्यवाद। बड़ा अच्छा भोजन आपने हम लोग के लिए तैयार किया और आपने इनसे टाइम पे कोऑर्डिनेट करा दिया, ये भी अदरवाइज पॉसिबल नहीं होता।
Yes,
fantastic. यहाँ पे रहने की भी सुविधा है, इन्होंने बताया 2000 रुपीज़ डबल ऑक्यूपेंसी में टैरिफ लेते हैं। इस समय ऑलरेडी वो रूम ऑक्यूपाइड है तो हम जाकर नहीं देख सकते, लेकिन इनसे डिटेल लेके अभी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। और एक चीज़ और मैंने अभी नोटिस करी है कि आपके कंपाउंड में कुआं भी है, सही है, गुड। अच्छा जी, आपको बाय बाय। और एक पेपर में मुझे आप लिख दो अपना एड्रेस। चलो, इस बेहतरीन लंच के लिए thank you.
thank you so much.
ठीक है, अब हम आपसे मुलाकात कर रहे हैं कुछ देर में। हम जा रहे हैं तरकरली बीच।
Yes, Tarkarli आधा घंटा तो लगेगा।
Tarkarli बोलते हैं ना? कितना देर लगेगी? आधा घंटा। ग्रेट। हम तारकरली बीच को जा रहे थे तो काफी आगे जाने के बाद प्रोग्राम थोड़ा चेंज हो गया। तो Prasad ने बोला एक काम करते हैं, थोड़ा सा लंबा रास्ता लेके हम टोंडावली बीच को चलते हैं। तो अब हम ना टोंडावली बीच पहुंच चुके हैं। शाम के 6:30 बजे का टाइम है। राइट और लेफ्ट दोनों तरफ मुझे तो कोई दिखाई नहीं दे रहा, हम ही हैं। तो टूरिस्ट थोड़े से लगता है यहाँ पर कम आते हैं।
कम
बीच लेकिन सही है, और 15 मिनट के अंदर अंधेरा हो जाएगा।
अंधेरा हो जाएगा।
थोड़ा सा इस लोकेशन के बारे में बताओ। आप बता रहे थे यहाँ बैक वाटर्स भी पास है।
यस यस, ये एक ऐसा गांव है जहाँ के लेफ्ट साइड में ऐसे पूरा रिवर जाता है, राइट साइड में बीच है। तो एक छोटा सा ऐसा ये जो रास्ता है ना, उसके दोनों तरफ ही गांव है, एकदम छोटा सा ऐसा।
अच्छा, तो ये कहना सही होगा कि ये समुद्र का किनारा है, सामने रोड है और रोड के उस पार बैक वाटर।
रोड के उस पर बैक वाटर है और बीच में से ही ये गांव है, तोंडवली और तड़ाशील।
ओ अच्छा, और ये कितना बड़ा रास्ता है जो बैक वाटर्स और समुद्र साथ साथ रहता है और बीच में रोड?
ये 4 किलोमीटर का रास्ता है तोंडवली और तड़ाशील एंड तक।
अच्छा, अरे वाह, लवली लवली।
हाँ, वहाँ पे गढ़ नदी बोल के, गढ़ रिवर, वो समुंदर को मिलता है, गढ़ रिवर।
अच्छा, अब सोचने की बात यह है कि अगर छोटी छोटी पॉकेट्स में टूरिज्म डेवलप किया जाए और बोट राइड्स हों टूरिस्ट के लिए, तो एक नई अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है, है ना?
यस, एक्चुअली
क्योंकि बैक वाटर्स जगह जगह है, अब कोई आदमी टूरिस्ट वहां पर गया तो एक घंटे की बोट राइड करी तो एक फन एंजॉयमेंट, क्योंकि समुद्र में तो ऐसा जा नहीं सकते, लेकिन ये बैक वाटर्स में बोट राइड जरूर हो सकती है, स्पेशली वहां पर जहां पर ऐसी लोकेशन है जैसे हमने आज मैंग्रोव सफारी में देखा ना, एक कितना चार्म था वहां पर।
जा नहीं सकते एक्चुअली। मैंग्रोव सफारी,
I am sure ऐसे और भी होंगे, लेकिन उनको थोड़ा एक्सप्लोर करना होगा।
yes, और है, यस।
सही है, ग्रेट। और आज का दिन काफ़ी सही रहा। अब हमारा प्रोग्राम ऐसा है कि तारकरली में हम MTDC में नाइट स्टे करने वाले हैं। कितनी देर लगेगी हमको यहाँ से पहुँचने में?
यहाँ से और आधा घंटा लगेगा, 30 मिनट्स।
आधा घंटा। चलो तो तारकरली चलते हैं और वहां चल के आपको करते हैं हम ज्वाइन। हम MTDC beach resort Tarkarli पहुंच चुके हैं। जो एकोमोडेशन हमने यहाँ पर रहने के लिए लिया उसका टैरिफ है 2500 रुपीज़ वन नाइट स्टे। Prasad, एक चीज़ बताओ, कल हमें कहाँ कहाँ जाना है?
कल हम ये पूरा देवबाग से मालवण तक लेके ये जो सब रीजन है उसमें से कुछ बेसिक अच्छे अच्छे पॉइंट करेंगे। उसमें एक सुनामी आइलैंड है इधर, और उस तरफ मतलब मालवण में जो सिंधुदुर्ग का फोर्ट, जो जिसके नाम से ये डिस्ट्रिक्ट को सिंधुदुर्ग बोला जाता है, वो एक्सप्लोर करेंगे, वो मालवण में है।
तो यानी कुल मिला के हम ये 15 किलोमीटर के दायरे में रहेंगे।
और भी कई चीज़ें दायरे में रहेंगे।
ओह ग्रेट, सही है। तो अगर सूट किया मतलब कि अगर प्लान हमारा चेंज नहीं हो जाता तो कल का नाइट स्टे भी हम यहीं पे कर लेंगे।
यस
अगर मतलब प्लान यही रहता है और कुछ चेंजेस नहीं होते तो यहीं पे रात को रुकेंगे। और अब हमारी जर्नी का ये तो नहीं बोलूँगा लास्ट दिन आ गया, लेकिन अभी जर्नी के आखिरी 4 दिन बचे हुए हैं।
यस।
कुछ देर पहले मैं गूगल मैप्स में चेक कर रहा था कि अभी हम गोवा से कितना दूर है, जस्ट एक आइडिया लेने के लिए, तो आया 105 किलोमीटर्स फ्रॉम नॉर्थ गोवा, और मुंबई से लगभग हम 550 किलोमीटर यहाँ आ चुके हैं। आज हमारी जर्नी का 11th day है, तो एक रफ आइडिया लगाएं कि मुंबई से 550 किलोमीटर 11 डेज मतलब रोज़ हमारी एवरेज 50 से 60 किलोमीटर की रनिंग रही। तो आप जानते ही हम एग्जैक्टली कोस्टल से नहीं आए, कभी हम बाहर चले जाते थे, फिर लोकल साइट सीइंग वगैरह वगैरह। आज का ये एपिसोड बताइए आपको कैसा लगा। हमेशा की तरह मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूंगा। कल का दिन भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो जल्दी आपसे दोबारा मुलाकात करते हैं। Bye bye, thanks for your time.